किस्मत से परे, संघर्ष और सफलता की कहानी गाउं के एक छोटे से परिवार में जन्मा रामू, एक साधारण किसान का बेटा था उसकी जिंदगी भी उतनी ही साधारण थी जितनी उसके परिवार की थी वह अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद अपने पिता के साथ खेतों में काम करता और घर के लिए रोजी रोटी कमाता रामू का दिल बड़ा था, लेकिन उसकी परिस्थितियां उससे भी बड़ी चुनौती थी परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी और उसकी पढ़ाई भी कई बार पैसों की कमी की वजह से बाधित हो चुकी थी पर रामू के अंदर एक अजीब सी जिद थी उसने ठान लिया था कि वह अपने परिवार की स्थिति को बदलेगा चाहे उसे कितना भी संघर्ष क्यों ना करना पड़े रामू को बचपन से ही पढ़ाई का बहुत शौक था जब भी उसे खेतों से समय मिलता वह पास के पेड़ के नीचे बैठ कर पढ़ाई करता गाउं में स्कूल तो था लेकिन वहां की पढ़ाई सीमित थी रामू का सपना था कि वह शहर जाकर उच्च शिक्षा प्राप्त करे और कुछ बढ़ा करे एक दिन रामू ने अपने पिता से कहा बाबु जी मैं शहर जाकर पढ़ाई करना चाहता हूँ यह सुनकर उसके पिता थोड़े चिंतित हुए और बोले बेटा हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि तुझे शहर भेज सके रामू की आँखों में आँसू आ गए लेकिन उसने हार मानने से इंकार कर दिया रामू ने तैय कि वह खुद अपने सपने को पूरा करेगा उसने दिन रात मेहनत की खेतों में ज्यादा समय देने लगा और जो भी थोड़ा बहुत पैसे जमा होते उन्हें अपनी पढ़ाई के लिए बचाता उसने कुछ किताबें उधार ली और खुद से पढ़ाई करना शुरू किया धीरे धीरे उसकी मेहनत रंग लाने लगी उसने गाव की सभी परीक्षाओं में टॉप किया और उसे एक सरकारी छात्रवृत्ती मिल गई जिससे वह शहर जाकर पढ़ाई कर सकता था रामू ने शहर की ओर रुख किया लेकिन उसके लिए यह यात्रा आसान नहीं थी शहर में आकर रामू ने पढ़ाई के साथ साथ पार्ट टाइम नौकरी भी की वह दिन में कॉलेज जाता और रात में नौकरी करता कई बार उसे भूखा भी सोना पड़ता लेकिन उसकी हिम्मत और संकल्प उसे कभी तूटने नहीं देते थे उसने हर कठिनाई का सामना किया और अपनी पढ़ाई में उत्कृष्टता प्राप्त की कुछ वर्षों बाद रामू ने अपनी डिग्री पूरी की और एक बड़ी कमपनी में नौकरी पाली उसकी मेहनत और संगर्ष ने उसे उस मुकाम तक पहुंचाया जिसका सपना वह बच्पन से देखता आ रहा था अब वह अपने परिवार की आर्थिक स्थिती सुधार चुका था और अपने गाव के बच्चों को भी पढ़ाई के लिए प्रेरित करता था रामू की कहानी हमें सिखाती है कि यदि हमारे अंदर द्रड संकल्प और आत्म विश्वास हो तो कोई भी बाधा हमें सफलता की ओर बढ़ने से नहीं रोक सकती किस्मत उन्ही का साथ देती है जो अपनी मेहनत पर विश्वास रखते हैं रामू ने यह साबित कर दिया कि परिस्थितियाँ चाहे जितनी भी कठिन क्यों न हो सच्ची मेहनत और द्रड संकल्प से सब कुछ हासिल किया जा सकता है